स्टोरी में raya नाम की एक लड़की है। जिस जगह वह रहती है वह जगह बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं है, लेकिन कुछ सालों पहले कुमांद्रा नामक यह लैंड काफ़ी प्यारा और सुंदर था, बिल्कुल एक स्वर्ग की तरह खूबसूरत। इस जगह पर इंसान और ड्रैगन मिलजुल कर रहते थे। अपने सुख दुख में सभी एक दूसरे के साथ रहते थे और एक दूसरे की मदद करते थे। चारों ओर खुशियां ही खुशियां थीं। ड्रैगन और इंसानों के बच्चे भी आपस में अच्छे दोस्त थे, लेकिन जैसे इस जगह को किसी की नज़र लग गई और ड्रून नामक ईविल स्पिरिट्स ने लैंड पर अटैक कर दिया था। वो जिस भी जीवित वस्तु को टच करते वो पत्थर में बदल जाता। ऐसा लग रहा था मानो इस लैंड की खुशियों से वे खुश नहीं और उन्होंने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया। सभी इंसान और ड्रैगन पत्थर के बन चुके थे, लेकिन इस घटना के चलते एक छोटा ड्रैगन जिसका नाम सीसू था वह किसी तरह बच गया था। सीसू के साथ उसके कुछ भाई भी थे। इन्होंने मिलकर एक प्लान बनाया और अपनी पावर को एक जीम में स्टोर कर दिया और उस पत्थर को अपने प्यार, पीस और केयर से ब्लेस किया। इस ब्लेस्ड पत्थर को बनाने का उनका मोटिव ये था कि इससे ड्रून यानी ईविल स्पिरिट्स को ख़त्म किया जा सके, पत्थर बन चुके इंसानों और ड्रैगन्स को फिर से पहले की तरह नॉर्मल किया जा सके। जब उस ब्लेस्ड पत्थर को इंसानों के पास लाया गया तो वे सभी पहले की तरह नॉर्मल बन गए, लेकिन अनलकीली ड्रैगन्स पर उसका कोई असर नहीं हुआ। यह बड़े ही दुख की बात थी। ड्रैगन्स अभी भी पत्थर के ही बने रहे। इधर जिस ब्लेस्ड पत्थर को इन ड्रैगन भाइयों ने तैयार किया था उसके पीछे बाकी लोग पड़ गए। वह चाहते थे कि इस पत्थर पर और काम किया जाए ताकि ड्रैगन्स को भी फिर से पहले की तरह बनाया जा सके। आपस में सबके लड़ते रहने से कुमांद्रा लैंड के पांच हिस्से हो गए, जिन्हें फेंक, हार्ट, स्पाइन, टैलोन और टेल कहा जाता है। उस पत्थर के लालच में ही सारा लैंड डेजर्ट हो गया। कुछ समय बाद उस लैंड पर सीसू के अलावा कोई भी ड्रैगन नहीं बचा था। 500 साल बाद हार्ट जनजाति के चीफ बेंजा उस ब्लेस्ड जीएम पर कब्जा बनाए रखते हैं और अपनी छोटी बेटी raya, एक योद्धा राजकुमारी को इसकी रक्षा करने के लिए ट्रेंड करते हैं। raya नाम की इस लड़की के पास एक क्यूट सा पेट था। raya को एडवेंचर्स करने का काफ़ी शौक था। raya अपने प्यारे पेट को हमेशा अपने साथ रखती थी। एक बार वह एक जगह पर पहुंचती है जहां काफ़ी सारे ट्रैप्स लगे होते हैं। raya को यह बहुत इंटरेस्टिंग लगता है। वह जानना चाहती थी कि आखिर वहां है क्या। वह सारे ट्रैप्स को पार कर लेती है और एक जगह पर पहुंचती जिसके गेट को ओपन करना काफ़ी मुश्किल था, लेकिन raya उस दरवाजे को भी खोल लेती है। यह वही जगह थी जहां पर उस ब्लेस्ड पत्थर को रखा गया था जिसे सीसू और उसके भाइयों ने बनाया था। उसी की सिक्योरिटी के लिए यह जगह बनाई गई थी। उस जगह पर raya को एक आदमी मिलता है जो जेम को प्रोटेक्ट कर रहा था। यह कोई और नहीं, raya के फादर चीफ बेंजा ही थे। सभी लोग चीफ की काफ़ी इज्जत करते थे। raya अपने फादर और लैंड के सभी लोगों को बहुत प्यार करती थी। raya के फादर उसे कहते हैं कि तुमने बहुत बहादुरी दिखाई, सारे ट्रैप्स को पार कर लिया, लेकिन अभी तुम्हें मुझसे एक फ़ाइट करनी होगी ताकि तुम्हारी बहादुरी का टेस्ट हो सके। अगर तुम जेम के सर्कल में आ गई तो मैं समझ जाऊंगा कि मेरी बेटी इस जेम को हासिल कर सकती है और इसकी हिफाजत भी कर सकती है। अब दोनों में एक छोटी सी फाइट शुरू हो जाती है। raya अपने फादर से जीतने की पूरी कोशिश करती है। उसके फादर उसे रोक रहे थे ताकि वह जेम के पास ना पहुंच सके। वैसे तो raya को एडवेंचर्स का काफ़ी शौक था, लेकिन है तो वह एक बच्ची ही, वह अपने फादर से नहीं जीत पाती, लेकिन जहां पर वह जेम रखा था उस सर्कल को टच कर लेती है। इसकी वजह से उसके फादर काफ़ी खुश होते हैं कि मेरी बेटी हर चीज़ कर सकती है फ्यूचर में। वह इस जेम के साथ ही साथ यहाँ के लोगों को भी प्रोटेक्ट कर सकती है। raya के फादर उसकी तारीफ करते हैं और उसे कहते हैं कि देखो raya, तुम जानती हो कि हमारा कुमांद्रा लैंड पहले कितना प्यारा था, लेकिन इस जेम की वजह से लोगों में लड़ाइयाँ शुरू हो गईं और वह हमसे दूर हो गए। हमें यह कोशिश करनी चाहिए कि अपने प्यार से उन सारे लोगों को वापस एक साथ ले आए। raya के फादर बताते हैं कि उन्होंने एक बहुत बड़ा डिनर रखा और उन सभी लैंड्स के लोगों को भी बुलाया है ताकि वह आपस में सुलह कर ले। अब डिनर का वक्त भी आ जाता है। सारे लैंड्स के लोग इकट्ठा हो जाते हैं। फेंक लैंड के चीफ की एक बेटी नमारी थी जिसकी एज raya के जैसी ही थी। डिनर के दौरान उन दोनों की काफ़ी अच्छी दोस्ती हो जाती है। वह ढेर सारी बातें करती हैं और कुछ मैप्स भी देखती हैं। उन्हें पता चलता है कि सिसु एक फीमेल ड्रैगन थी और वह काफ़ी अरसे से मिट्टी के नीचे गहरी नींद में सो रही थी, क्योंकि सभी ड्रैगन्स पत्थर के बन चुके थे। सिसु ने सोचा कि इंसानों के बीच अब मेरा क्या काम है। वे दोनों लड़कियां कहती हैं कि हम सिसु को वापस ले आएंगे क्योंकि वह एक अच्छी ड्रैगन थी। वह लड़की नमारी raya को एक पेंडेंट गिफ्ट करती है क्योंकि raya बहुत ही अच्छी लड़की थी और उनमें अच्छी दोस्ती की शुरुआत हो चुकी थी। raya भी उस लड़की को अच्छा दोस्त समझती है और अपने फादर के मना करने के बावजूद उसे लड़की को ब्लेस्ड जेम का पता बता देती है। उस सीक्रेट जगह पर पहुंचते ही उस लड़की का बिहेवियर चेंज हो जाता है और वह raya को धक्का दे देती है, क्योंकि उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ वह जेम को हासिल करना था। वह raya से कहती है, अब तक तुमने इस जेम का बहुत ख्याल रखा, लेकिन इस पर हमारा भी हक है और अब हम इसे हमारे ट्राइब में ले जाएंगे। raya और उस बुरी लड़की नमारी में लड़ाई छिड़ जाती है। तभी वह लड़की आसमान में एक आतिशबाजी फेंकती है। वह अपने लोगों को कुछ सिग्नल भेज देती है, यानी वह सबको इशारा करती है कि जेम यहीं पर है। ये सब प्री प्लान्ड था। देखते ही देखते के साथ ही वहां पहुंच जाते हैं, लेकिन वह सभी लोग जेम के लिए लड़ने लगते हैं और इस छीना झपट्टी में जेम के पांच टुकड़े हो जाते हैं। raya के फादर यह सब कुछ देखकर काफी दुखी होते हैं। जेम के टूट जाने से सारी इविल स्पिरिट्स आजाद हो जाती हैं और सभी पर अटैक करने लगती है। इविल्स के छूने पर सभी फिर से पत्थर के बनने लगते हैं। चारों ओर अफरा तफरी मच जाती है, क्योंकि ब्लेस्ड जेम टूट चुका था, तो अब वह फिर से नॉर्मल भी नहीं हो सकते थे। raya के फादर जल्दी से जेम का एक टुकड़ा उठाकर स्पिरिट की ओर कर देते हैं, जिससे वह पीछे जाने लगती। इस तरह से कुछ टाइम के लिए वह अपनी बेटी को और अपने किंगडम को प्रोटेक्ट कर लेते हैं। अलग-अलग लैंड के चीफ एक-एक पत्थर का टुकड़ा उठाकर ले जाते हैं। चीफ बेंजा को बहुत अफसोस होता है कि ऐसे धोखेबाज लोगों को उन्होंने डिनर पर इनवाइट किया और वह सभी तो वहां उसे पत्थर को लेने आए थे। फिर चीफ बेंजा जब सभी लोगों को बचा रहे थे तो वह बहुत इंजर्ड हो जाते हैं और ठीक से चल नहीं पाते। सभी लोग अपनी जान बचाकर भाग रहे थे। raya और उसके फादर भी खुद को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अपनी इंजरी के कारण वह raya को कहते हैं कि मेरी प्यारी बेटी, मुझे तुम पर पूरा ट्रस्ट है, मेरे बाद तुम्हें ही इस जेम की हिफाजत करनी है। यह जेम लेकर तुम अपने किंगडम की रक्षा करना। इतना कहने के बाद raya के फादर उसे जेम के साथ पुल के नीचे धक्का दे देते हैं। फिर वहां ड्रोन यानी इविल स्पिरिट्स पहुंच जाती है, जो raya के फादर को भी पत्थर का बना देती है। यह सारी पास्ट की बातें थीं जो raya सोच रही थी। बात को छह साल बीत चुके हैं। raya अपने फादर के कहे अनुसार जेम को और किंगडम को प्रोटेक्ट कर रही थी और साथ ही साथ वह सिसु नाम के ड्रैगन को भी तलाश कर रही थी, जो उसके मुताबिक किसी नदी के नीचे था। वह सिसु को ढूंढ रही थी कि सब लोगों को एक कर सके और पत्थर बन चुके लोगों और उसके फादर को वापस नॉर्मल इंसान में बदल सके। अब तो उसका पेट भी काफी बड़ा हो चुका था। उन दोनों का बॉन्ड काफी अच्छा बन चुका था। हमेशा हर जगह साथ जाया करते थे। फाइनली आज raya उस नदी के किनारे पहुंच जाती है जहाँ पर सीसू ड्रैगन रहती थी। थोड़ी कोशिशों के बाद वह सीसू को जिंदा कर देती। अब वह अपने लैंड की सारी बातें सीसू को एक्सप्लेन करती है और वहां आने का कारण भी बताती है। वह कहती है, सारे लोगों को फिर से ठीक करने में तुम मेरी हेल्प करो, हम मिलकर ये काम जरूर पूरा कर सकते हैं। सीसू एक बहुत ही क्यूट और अच्छे दिल की ड्रैगन थी raya के पास। जेम को देखकर वह खुशी से पागल हो जाती है। वह कहती है, ये तो वही जेम है जो मैंने और मेरे भाइयों ने बनाया था। जेम को हाथ में लेते ही सीसू का रूप बदल जाता है। raya उसे कहती है कि इस ब्लेस्ड पत्थर को फिर से बनाने में तुम्हें मेरी हेल्प करनी है।
इन सारी घटनाओं को छह साल हो चुके हैं। ये सब कुछ जानकार सिसु कहती है। इसे मेरे भाइयों ने मिलकर बनाया था। उस वक्त मैं काफ़ी छोटी थी। मैंने तो सिर्फ उस ड्रून नाम के ईविल स्पिरिट्स को हराने में उनकी मदद की थी। सिसु उसे बताती है कि अगर इस जेम के सारे पार्ट्स मिल जाएं तो उन्हें मैं जोड़ सकती हूँ और उसकी हेल्प से हम तुम्हारे फादर को और किंगडम को ठीक कर सकते हैं। सिसु आगे बताती है कि इस जेम के हर पार्ट में अलग अलग पावर और इसे छूने पर वह पावर मेरे अंदर आ जाएगी। फिर एक अच्छा सा प्लान बनाकर सिसु राया और उसका पेट अपनी जर्नी पर निकल पड़ते हैं, यानी उस जेम के पार्ट्स को ढूंढने के लिए। सबसे पहले वे लोग कॉर्नर वाले ट्राइब में जाते हैं, जहां उन लोगों ने काफ़ी टफ तरीके से ट्रैप किया हुआ था, मतलब कि जेम को काफ़ी टफ तरीके से प्रोटेक्ट किया था। लेकिन राया तो काफ़ी एडवेंचरस और स्ट्रांग थी, वह सारे ट्रैप्स को पार कर लेती है और बड़ी ही आसानी से वह जेम का दूसरा पीस उठा लेती है। इस दूसरे पार्ट से सिसु को नई पावर मिलती है, जिससे वह कोई भी रूप बदल सकती है, इंसानों का भी। इसे पाकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। वह पर्पल बालों वाली क्यूट सी एक लड़की बन जाती है। जेम के चोरी होने की खबर वहां के लैंड के लोगों को पता चल जाती है। वह बुरी लड़की ने जिसने राया को बचपन में धोखा दिया था और अपने लोगों के साथ मिलकर जेम को चुराने की कोशिश की थी, वह अपनी आर्मी के साथ वहां आ जाती है और उन पर अटैक करती है, लेकिन राया और सिसु वहां से सेफली भाग जाते हैं। वहां से निकलने के बाद उन्हें एक छोटा बच्चा बाउन दिखाई देता है, जिसके पास एक छोटी सी बोट होती है। वह लड़का उन्हें अपनी बोट से नदी पार कराने का वादा करता है, लेकिन वह दोनों देखती है कि बोट काफ़ी धीरे चल रही, क्योंकि सिसु पानी में तैर सकती है। पानी में जाकर ड्रैगन में बदल जाती है और बोट को धक्का देने लगती है, जिससे बोट की स्पीड काफ़ी बढ़ जाती है। वह लड़का बाउन राया को बताता है कि मेरे पेरेंट्स भी पत्थर के बन चुके थे और वह इस दुनिया में बिल्कुल अकेला है। उन तीनों में काफ़ी अच्छी दोस्ती हो जाती है। वह अपना सफ़र अच्छे से बातें करते हुए गुजारते हैं। अब वह लैंड के तीसरे हिस्से में पहुंच जाते हैं। राया सिसु को कहती है कि तुम बोट में ही रहो, मैं वहां जाकर देखती हूँ। यहाँ पर उसे एक छोटी बच्ची नोई मिलती है, जिसके साथ तीन छोटे मंकीज होते हैं। यह बंदर राया के जेम्स लेकर भाग जाते हैं, लेकिन राय उनका पीछा करती है और उनसे वह जेम्स के टुकड़े वापस ले लेती है। राया उन बंदरों और उस बच्ची एनोई को कहती कि वह समझ चुकी है कि तुम लोग ऐसे ही चालाकी से लोगों की चीज़ उठा लेते हो, लेकिन तुम काफ़ी फुर्तीले हो। क्या तुम हमारे साथ काम करना पसंद करोगे हमारी टीम बनकर? इसके बदले में मैं तुम्हें ढेर सारे फ्रूट्स और पैसे भी दे सकती हूँ। वह छोटी बच्ची एनोई बताती है कि उसके पेरेंट्स को भी ईविल स्पिरिट्स ने पत्थर का बना दिया था।
इसलिए वह raya को उसकी जर्नी में मदद करेगी। अब यह सभी एक टीम बन जाते हैं। तभी वहाँ सिसु पहुंच जाती है और मार्केट के लोगों से चीज़ मांगकर इकट्ठा करने लगती है, क्योंकि यह चीज़ उसने कभी देखी नहीं थी। सभी लोग उसके पीछे भागने लगते हैं। तभी उसे एक बूढ़ी औरत मिलती है। बातों ही बातों में सिसु उसे बता देती है कि मेरी दोस्त के पास ब्लेस्ड जेम के कीमती पीस है और हम यहाँ तीसरा पीस लेने आए हैं। तो वह बूढ़ी औरत बातों में लगाकर सिसु को अपने साथ लेकर जाती है। जेम का एक पीस इस बूढ़ी औरत के पास भी होता है। बूढ़ी औरत सिसु को धमकी देती है कि वह जेम के पीस मुझे दे दो, वरना मैं ईविल स्पिरिट्स को बुला लूंगी और वह तुम्हें भी पत्थर का बना देंगे। तभी raya वहां आ जाती है और सिसु को बचाती है और बूढ़ी औरत से वह तीसरा पीस भी ले लेती है। अब वे लोग अगले ट्राइब पर पहुंचते हैं, जेम का चौथा हिस्सा लेने के लिए, लेकिन वहां एक सिपाही उन्हें कैद कर लेता है जो वहां का सबसे अच्छा वॉरियर था, जिसका नाम टोंग था। तभी वहां धोखेबाज लड़की नमारी आ जाती है। वह इन लोगों पर फिर से अटैक करती है, लेकिन अब की बार raya बहादुरी से मुकाबला करती है। सिसु देखकर फौरन ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो जाती है और अपने मुंह से स्मोक निकालने लगती है, जिससे raya की जान बच जाती है। लेकिन सब लोग जान चुके थे कि सिसु एक ड्रैगन है, लेकिन वह वॉरियर देखता है कि यह तो वही अच्छा ड्रैगन है जिसने वह ब्लेस्ड जेम बनाया था। वह इम्प्रेस होकर चौथा पीस उसे दे देता है और कहता है कि मुझे तुम पर ट्रस्ट है, तुम सब कुछ ठीक कर दोगी। अब सभी लोग आगे बढ़ जाते हैं। सिसु के पास नई पावर आ जाती है जिससे वह बारिश कर सकती थी। अब जेम का आखिरी टुकड़ा लेने पांचवें ट्राइब पर जाते हैं, जो किसी और का नहीं बल्कि इस बुरी लड़की नमारी का था। वहां पर सिसु raya से कहती है कि वह धोखेबाज लड़की काफी चालाक है, उसे सुलह करने पर ही हमें जेम का पीस मिल सकता है, क्योंकि हमारे पास चार टुकड़े हैं। हमें वह पांचवा टुकड़ा मिलने पर हम उसके और अपने लैंड को ठीक कर सकते हैं। लेकिन raya को इस बात पर काफी डाउट था कि वह बुरी लड़की मान जाएगी। वह नमारी पर ट्रस्ट नहीं कर पा रही। सिसु उसे समझाती है कि दुनिया में अच्छे और बुरे सभी तरह के लोग होते हैं, शायद तुम्हारे ट्रस्ट करने और उसे समझाने पर वह लड़की बात को समझे। तुम्हारे फादर भी तो सबको एक साथ करना चाहते थे। फिर सिसु उसे उस जगह पर ले जाती है जहां सारे
ड्रैगन्स पत्थर बन चुके थे। वह कहती है कि देखो पत्थर बन चुके, ये ड्रैगन्स ही मेरे भाई थे, इन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया और अपनी पावर एक जेम के रूप में मुझे दी और इन्हीं की वजह से मैं ईविल स्पिरिट्स ड्रून को हरा दिया था। और इसी तरह तुम्हारे फादर ने भी तुम पर ट्रस्ट करके वह स्टोन तुम्हें दिया था ना। सिसु की बातों का raya पर काफी गहरा असर होता
है और वह उस लड़की से दोस्ती करने के लिए मान जाती है। अब raya उस छोटी बच्ची एनोई और उसके बंदरों को एक लेटर के साथ वही पेंडेंट देकर भेजती है। उस लेटर में सुलह की बात लिखी थी।
और यह वही पेंडेंट था जो उस बुरी लड़की नमारी ने raya को बचपन में गिफ्ट किया था। जब वह बुरी लड़की को लेटर मिलता है, वह जेम के साथ raya को मिलने आ जाती है, लेकिन वह डिसाइड नहीं कर पा रही थी कि जेम का यह टुकड़ा raya को देना चाहिए या नहीं। वह लड़की जेम का टुकड़ा जमीन पर रख देती है और raya की तरफ एरो गन से निशान लगाती है। उसे लगता है कि यह raya की कोई चाल हो सकती है और ड्रैगन उस पर अटैक भी कर सकता है, लेकिन सिसु उसके पास आती है और उसे प्यार से समझाने की कोशिश करती है, लेकिन गलती से और डर से नमारी सिसु पर सूट कर देती है। सिसु नीचे नदी में गिर जाती है। अचानक ईविल स्पिरिट वहां आ जाती है और वह लड़की जाम उठा लेती है, क्योंकि शिशु पानी का ड्रैगन था, इसलिए वहां कुछ जगह पर पानी बचा, वरना तो पूरा लैंड डेजर्ट बन चुका था। सिसु के घायल होने की वजह से ड्रोन का दोबारा हमला हुआ था। वह लड़की तो वहां से भाग जाती है। अब raya को बहुत दुख होता है और वह वरीड होती है क्योंकि उसे लगता है कि सिसु अब मर चुकी है। वह गुस्से में उसे लड़की से लड़ने पहुंच जाती है। अब उन दोनों में जबरदस्त फाइट होती है। उधर raya के सभी साथी, मतलब raya का पेट, वह छोटा बच्चा बाउन, नोई और तीनों बंदर और वह वॉरियर टोंग जेम के एक एक पीस लेकर इविल स्पिरिट से सबको प्रोटेक्ट कर रहे थे। अंदर कैसल में raya और नमारी की फाइट जारी थी। raya नमारी को मारने ही वाली थी, लेकिन उसकी नजर बाहर पड़ती है। वह देखती है कि पूरा लैंड तबाह हो रहा है, हर जगह ड्रोन ने हमला कर दिया है। raya फौरन लोगों को बचाने पहुंच जाती है। यहाँ वह देखती है कि नमारी की मदर को भी ईविल स्पिरिट्स ने पत्थर का बना दिया है। अब नमारी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है। वह जान चुकी थी कि हम सभी लैंड्स के लोगों को मिलजुल कर रहना चाहिए था, क्योंकि ड्रोन ही उनके सबसे बड़े एनिमीज हैं। हमें साथ मिलकर इनका मुकाबला करना चाहिए। अगर ऐसा होता तो उसकी मदर आज पत्थर की न बनी होती। अब वह भी raya की मदद करने पहुंच जाती है और अपनी जेम के पीस से लोगों को प्रोटेक्ट करने लगती है। इधर raya को याद आता है सभी ड्रैगन भाइयों और सीसू ने उस पत्थर में अपनी पावर के साथ-साथ ब्लेसिंग और प्यार भी डाला था, जिसकी वजह से ही वह इतना इफेक्टिव था। वह अपने सभी साथियों से कहती कि सारे पीस नमारी को दे दो, मगर उसके साथी उस लड़की पर ट्रस्ट नहीं कर रहे। raya उन्हें कहती है कि हमें ट्रस्ट करना ही होगा और इसी के साथ वह अपने जेम का टुकड़ा नमारी को पकड़ा देती है और कहती है, इस जेम के टुकड़ों को इकट्ठा करके तुम्हें इन ईविल स्पिरिट्स को हराना होगा। मुझे तुम पर ट्रस्ट है, लेकिन उसके साथी नहीं मानते और उसे जेम के टुकड़े नहीं देते। इसी के साथ ही raya खुद पत्थर की बन जाती है। सब देखते हैं कि कैसे raya ने अपनी जान की कुर्बानी देकर सबको बचाने की कोशिश की। अब सभी साथी अपने अपने जेम के पीस नमारी को दे देते हैं और वह लड़की जेम के टुकड़ों को जोड़ने लगती है, लेकिन बारी बारी से सभी साथी पत्थर में बदलने लगते हैं। धीरे धीरे जेम जुड़ने लगता है, लेकिन तब तक नमारी भी पत्थर की बन चुकी होती है। तभी वह पत्थर एक्टिवेट हो जाता है और उसमें से तेज रोशनी निकलती है।
और एक एनर्जी चारों तरफ फैल जाती है, जिससे सारी इविल स्पिरिट्स खत्म होने लगती है और वहाँ बारिश होने लगती। पत्थर की पॉजिटिव एनर्जी के कारण सभी लोग वापस अपने असली रूप में आने लगते हैं। साथ ही साथ सारे ड्रैगन्स भी वापस जिंदा होने लगते हैं। ड्रैगन्स की वजह से सारी नदियां फिर से भर जाती है और सारे ड्रैगन्स खुशी से यहाँ वहाँ भागने लगते हैं। सभी लोग अपने परिवार से मिलने लगते हैं क्योंकि उन्हें पत्थर बने काफ़ी साल हो जाते हैं। सभी इमोशनल हो जाते हैं। अब raya भी अपने फादर से मिलने जाती है। raya के फादर उसे इतना बड़ा देखकर काफ़ी खुश हो जाते हैं। उन्हें अपनी बेटी पर प्राउड होता है। तभी वहाँ सिसु भी आ जाती है। वह चीफ से कहती है कि मेरे पास आपके लिए एक तोहफा है। वे देखते हैं कि सभी लैंड्स के लोग वहाँ उनसे सुलह करने आए थे। यहाँ सभी जान चुके थे एक दूसरे पर ट्रस्ट करने से, प्यार करने से और मुसीबत में एक दूसरे की हेल्प करने से ही सारी चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। अब सारे लोग एक साथ होते हैं और ब्लेस जेम भी उनकी सुरक्षा के लिए साथ था। सभी लैंड्स एक हो जाते हैं। ड्रैगन्स और इंसान पहले की तरह प्यार से रहने लगते हैं।